Chocolate mousse, इसे सुनते ही बच्चों के मुँह में पानी आ जाता है। और अगर मैं आपको बताऊँ कि ये चॉकलेट मूज़ बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत कम ingredients के साथ आप बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा ऐसा मीठा भी नहीं लगेगा, आपके मुँह को बाइंड भी नहीं करेगा और आप बहुत सारा आराम से खा सकते हैं। बहुत ही लाइट है और उतना ही टेस्टी। पर हाँ, टेस्ट में मैंने कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं रखा है, शायद दोगुना टेस्ट मिलेगा आपको इस रेसिपी के साथ। तो बिना देर किए आइए चॉकलेट मूस बनाना शुरू करते हैं। तब तक आप मेरे पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। सबसे पहले हम चॉकलेट लेंगे और इसमें ऐड करेंगे गरम हॉट वाटर, है ना, उबलता पानी इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे। चॉकलेट ज़्यादा रहेगा, पानी उसका आधा रहेगा, तो आप क्वांटिटी मेजर कर लीजिएगा। उसके बाद इसे हम इस तरीके से मिक्स करेंगे जब तक चॉकलेट गल ना जाए। फिर एक कटोरी लेंगे और उसमें पूरे बर्फ़ रहेंगे, उसमें ये कटोरी को रखेंगे और चलाते जाएँगे। आप थोड़ी ही देर में देखेंगे बर्फ़ की वजह से कटोरी में जो ये सारा चॉकलेट का मिक्सचर है वो थोड़ा ठंडा सा हो जाएगा। अगर आपके पास ब्लेंडर है तो आप ब्लेंड कर सकते हैं, इससे ना चॉकलेट बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा लाइट हो जाएगा। फिर आप थोड़ा सा लाइक हाफ कप के जितना विप्ड क्रीम इसमें मिक्स कर दें और इसे हल्के हाथ से मिक्स करें। फिर इसे किसी भी ग्लास जार में डाल दे या मूस कप में डाल दे या छोटे-छोटे कप्स होते हैं उसमें डाल दे और फिर इसे फ्रिज में रख दे सेट होने के लिए। ये मूस जब ठंडा हो जाएगा ना, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा कि मैं आपको बता नहीं सकती। सो ये देखिए, मैं नाइफ़ से कट कर दे रही हूँ ताकि क्लीन प्रेजेंटेबल ये लगे देखने में। इसी तरीके से मैं इस एक कोई और दूसरे बाउल में डाल दे रही हूँ। और ये देखिए अभी थोड़ा सा लिक्विड ही है। ये जब सेट हो जाए तब आप ऊपर से चॉकलेट चिप्स डालें, कोको पाउडर से डस्ट करें और इसे ठंडा ठंडा सर्व करें। बच्चे तो आपके दीवाने हो जाएँगे। आप जो बाहर से जा जाके चॉकलेट मूस वगैरह ख़रीदते हैं ना, आप घर पे बनाएं, बहुत आसानी से बन जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बच्चों को बहुत पसंद आता है। और मेरा तो दो साल का बेबी है, उसने तो पूरा का पूरा एक बाउल मूस खा के ख़त्म कर दिया। तो आप सोच ही लो कि कितना ज़्यादा टेस्टी है ये। सो या एकदम सिल्की स्मूथ चॉकलेटी मूस आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और इस होली अपने गेस्ट को खुश करें। सो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप वीडियो को लाइक कर रहे हो, नीचे कमेंट करके अपने रिव्यूज़ ज़रूर मुझे शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को भी शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें, क्योंकि मैं डेली ही आप लोगों के लिए यूनिक रेसिपीज़ लेकर आ रही हूँ। बाय।